नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 17 मई 2021 सोमवार का दिन है और वैशाख शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है और नक्षत्र है पुनर्वसु। अभिजीत मुहूर्त की अगर बात करें तो आज अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर ग्यारह बज के उनचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के उनसठ मिनट तक। और आज के सूर्योदय सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट पे और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं कर्क राशि पर, यानी कि आपके लाभ भाव पे कन्या राशि के जातकों, यानी कि जो आपका धन भाव आवक है जिससे आपकी इनकम होती है, उस भाव से गोचर कर रहे हैं यहाँ पर चंद्रमा। और आज के जो अशुभ समय होगा वह होगा दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि के जातकों, आज आपको पांच शुभ समाचार मिलते हुए नजर आएंगे। एक तो कैरियर में बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है। कैरियर में आज आपके सफलता होने के योग बन रहे हैं कन्या राशि के जातकों। और यहाँ रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे और अपने हुनर का आज प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे। आज आपको हुनर का यानी काम करने का मौका मिलेगा आज आपके, आपके हुनर का। और सामाजिक क्षेत्र पे कन्या राशि के जातकों आज आपका जलवा रहेगा, आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कद बढ़ेगा और सामाजिक क्षेत्र में लोगों की मदद कर सकते हैं, आर्थिक मदद कर सकते हैं। और ये बहुत अच्छी बात रहेगी कन्या राशि के जातकों इसमें, क्योंकि देखिए वैसे भी देखिए परेशानी चल रही है, देश में परेशानी चल रही है, प्रत्येक व्यक्ति पर परेशानी चल रही है। अगर किसी की मदद करते हैं तो आपको दुगना धन लाभ वैसे भी कृपा बरसेगी भगवान की कृपा से, इसलिए ये मदद पर आप लगे रहिए। रुका हुआ आज आपका तमाम कार्य भी पूरा होता नजर आएगा कन्या राशि के जातकों। आज आप छोटी यात्राओं पर भी तैयार रहिएगा, क्योंकि छोटी यात्राओं के योग बन रहे हैं। लेकिन आज आपको किसी को लेन देन नहीं करना है, किसी को पैसा उधार नहीं देना है, कर्जा नहीं देना है कन्या राशि के जातकों। हालांकि आज आपको धन लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं और आज आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त हो रहा है। आज आपको दोस्तों से मदद मिल सकती है कन्या राशि के जातकों। और आज को आज आपको सबसे बड़ा शुभ समाचार आज आपके नौकरी को लेकर मिल सकता है। अगर जिन लोगों ने अप्लाई किया है या प्रयास किया था तो उन्हें किसी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफर आ सकता है जॉब के लिए। और दूसरा शुभ समाचार, आज आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा कन्या राशि के जातकों। और अगर आप साझेदारी में बिजनेस व्यापार करते हैं, कारोबार करते हैं, तो यहाँ पर आपको अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है। और आप लॉटरी सट्टा में अगर पैसा लगाते हैं तो इस क्षेत्र में आपको लाभ होगा। और अगर पहले से कन्या राशि के जातकों अगर आपने शेयर मार्केट में या फिर जमीन प्रॉपर्टी में आपने पैसा लगा के रखा है तो यहाँ पर दुगना धन लाभ होता हुआ नजर आएगा। तो कन्या राशि के जातकों आज रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन के काम में जुड़े हुए हैं तो लाभ होगा। बैंकिंग के क्षेत्र से अगर काम करते हैं, किराने का स्टोर काम करते हैं, या फिर आप कलाबाजी का काम करते हैं, या फिर आप किराने के साथ साथ मेडिसिन से संबंधित कोई काम करते हैं तो यहाँ पर आज आपको अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है कन्या राशि के जातकों। और एक चीज़ का ध्यान रखें, आज अपने बिजनेस व्यापार में यानी विस्तार करेंगे, इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक्सपर्ट से सलाह लें, बड़े बुजुर्गों से सलाह लेकर ही कन्या राशि के जातकों जरूर करें। हालांकि आज आप इन्वेस्ट करेंगे और अच्छा खासा धन लाभ भी होगा, भविष्य की प्लानिंग करेंगे इस इन्वेस्ट से, तो कन्या राशि के जातकों आज आपको लाभ भी होता हुआ नजर आएगा। और देखिए बात करें अगर हम आपके सेहत की, स्वास्थ्य की, तो कन्या राशि के जातकों सेहत में आज आपको सुधार देखने को मिलेगा। अगर पहले से आपके घर में किसी व्यक्ति की कोई तबीयत गड़बड़ थी तो उसमें सुधार देखने को मिलेगा, यानी सेहत संबंधी प्रॉब्लम दूर होगी और सेहत में काफ़ी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा। यानी कि आपके घर में सेहत को लेकर अब टेंशन नहीं रहेगी और आज आप मानसिक टेंशन से भी कन्या राशि के जातकों को बाहर निकलने का भरसक प्रयास करेंगे, मानसिक तनाव से मुक्ति मिलेगी। हालांकि देखिए योगाभ्यास जरूर किया करें और अपने रूटीन में शामिल करें, सूर्योदय से पहले उठने की कोशिश करें और तुलसी के पत्ते जरूर सेवन किया करें। कन्या राशि के जातकों अगर हम स्टूडेंट की बात करें, विद्यार्थियों के लिए, तो देखिए आज पढ़ाई लिखाई पर मन लग रहा है, फोकस बनाए रखें पढ़ाई लिखाई पर। जितना ज़्यादा अगर आप पढ़ाई पर फोकस करेंगे उतना ही आपके लिए लक्ष्य आसान हो जाएगा। अगर किसी खास रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे हैं तो आज आपको तीसरा शुभ समाचार रिजल्ट को लेकर मिलेगा कन्या राशि के जातकों। और अगर बात करें आपके घर परिवार की, तो घर परिवार का सपोर्ट मिल रहा है, आपके पिताजी का सपोर्ट मिल रहा है, दादा दादी दादा दादी जी का सपोर्ट मिल रहा है। तो वहीं कन्या राशि के जातकों आज आपके माता जी के सेहत में भी काफ़ी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा। एक तो देखिए पिताजी का भरसक यानी प्रयास रहेगा कि आज आप ज़्यादा से ज़्यादा धन कमा पाएँ और पिताजी के आशीर्वाद से कन्या राशि के जातकों आज आपको धन कमाने का मौका मिलेगा। आज आपके कार्यों में सहयोग प्राप्त करेंगे, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। तो ये जो बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा ये आपके लिए बहुत अच्छी स्थितियाँ रहेंगी। देखिए एक एक तो एकादश भाव पे चंद्रमा गोचर करें तो एकादश भाव बड़े भाई बहनों का होता है, मान सम्मान का होता है कन्या राशि के जात को। तो यहाँ पर आपको बड़े भाई का सहयोग आपके बिजनेस व्यापार पे होगा और आपको नौकरी पे मान सम्मान में प्राप्त प्राप्ति होगी और साथ ही साथ नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति के योग बन रहे हैं, सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। यानी कुल कहा जाए तो आपको हर तरह से शुभ समाचार कन्या राशि के जात को आज के दिन मिलने वाला है। और कन्या राशि के जात को एक चीज़ का इंपॉर्टेंट ध्यान रखें, जीवन साथी के साथ तालमेल बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन आप उन्हें नाराज ना करें, बस उनकी बातों को समझें और उनकी यानी ख्याल रखें, उनकी ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करें। कन्या राशि के जातकों एक चीज़ का ध्यान रखें, जीवन साथी से आज आपको चौथा शुभ समाचार मिल सकता है संतान को लेकर। संतान की समस्याएं अब दूर होंगी और आपके जीवन में एक नन्हे से आपके घर में किलकारी गूंज सकती है, या फिर आप प्लानिंग कर सकते हैं। तो भविष्य में भी आज यानी कि आज की जो प्लानिंग होगी भविष्य में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध साबित होगी कन्या राशि के जातकों। प्रेम जीवन की बात करें तो देखिए प्रेम जीवन में काफ़ी नज़दीकियां रहेंगी एक दूसरे से, यानी कि काफ़ी मेलजोल बढ़ेगा और सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं, या फिर आप अगर नज़दीक हैं तो मुलाकातें हो सकती हैं।
परिवार का दायित्व भी आज आपको निभानी पड़ सकती है, संभालनी पड़ सकती है कन्या राशि के जातकों। आज के दिन किसी कार्य के संपन्न होने से आज आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और कुछ समय से कुछ ऐसे कार्य हैं कन्या राशि के जातकों जिससे के लिए आप प्रयासरत हैं तो आज वह पूरा हो सकता है, लेकिन मेहनत तो करनी पड़ेगी कन्या राशि के जातकों। आज आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिलेगा। आज के दिन भावनाओं में बहकर कोई भी निर्णय ना लें। आज के दिन कुछ चीज़ें खो जाने का डर हालांकि बना रहेगा, तो आपको अपनी चीज़ों को सतर्क रह के संभालने की आवश्यकता रहेगी। कुछ सामानों को खोने का जो खतरा है उसे आप संभालने की ज़रूरत है। जैसे यात्रा करते हैं तो संभालें, या घर परिवार में कोई चीज़ हो, या फिर आप जहां ऑफिस में रहते हैं तो किसी अजनबी व्यक्ति पर बिल्कुल भरोसा ना करें। सिंगल जातकों का विवाह तय हो सकता है या फिर विवाह की चर्चाएं हो सकती हैं। आज दोस्तों का साथ मिलता नजर आएगा कन्या राशि के जातकों। आज आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में अगर पहले से कोई गड़बड़ थी तो उसमें सुधार देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के कहा जाए तो कन्या राशि के जातकों आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज आप इंजॉय करते हुए नजर आएंगे और अपने जीवन में असली यानी खूबसूरत लम्हे को गुजारते नजर आएंगे। पहले की अपेक्षा काफ़ी दिन अच्छा रहेगा। और यहाँ पर देखिए, अपने आप पर खुद को भरोसा बनाए रखें और अपने भरोसे के दम पर कोई भी काम करते हैं तो अपने भरोसे पर करिए। और किसी के प्रति यानी कोई चाहे दोस्त हो या फिर कोई आपका रिश्तेदार हो, अगर कोई पैसा मांगता है तो बिल्कुल सतर्क रहें, पैसे का लेन देन ना करें। हालांकि कन्या राशि के जातकों को स्किन संबंधी रिलेटेड कोई अगर समस्याएं थी तो उसमें सुधार देखने को मिलेगा। पेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम थी या फिर घुटने में कोई प्रॉब्लम थी पहले, तो सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। आज आपका सेहत का ख्याल रखिएगा, हालांकि सेहत अच्छा रहेगा। आज घूमने फिरने का मन बना सकते हैं, लेकिन आप नज़दीक ही घूमें, कहीं बाहर घू-, ना घूमें। परिवार के साथ एंजॉय करेंगे, परिवार का साथ मिलेगा, परिवार के साथ हल्की फुल्की जो तनाव थी वो दूर होती नजर आएगी। तो कन्या राशि के जातकों आज किसी बड़े खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध साबित होगी। और कन्या राशि के जातकों ये जो मुलाकात होगी काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यानी बेनिफिट वाली साबित होगी, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए लाभदायक साबित होगी। रिश्तेदारों से आज तालमेल बेहतर रहेगा तो आज आपके कामों में मदद हो सकती है, पुराने मित्रों से मदद हो सकती है, कार्यक्षेत्र में लाभ हो सकता है। तो आज कोई फाइनेंशियल प्लानिंग भी कर सकते हैं कन्या राशि के जातकों। कार्यक्षेत्र में जबरदस्त इजाफा देखने को मिलेगा। हर कार्य को बड़े बारीकी से करेंगे, बड़े ध्यान से करते नजर आएंगे। हर काम में आज आपका मन भी लगेगा। किसी काम को अधूरा न छोड़े कन्या राशि के जातकों आज के दिन, क्योंकि अधूरा छोड़ना हालांकि आपके फितरत में नहीं रहता, आप हमेशा उस कार्य को पूरा करते हैं, लेकिन फिर भी किसी काम में अगर आलस्य लगता है या किसी प्रकार की थकान महसूस होती है तो आज फिर भी आराम करके काम को पूरा करने का प्रयास करें। तो कन्या राशि के जातकों आज आपको पांच शुभ समाचार मिल रहे हैं। कैरियर से, बिजनेस व्यापार में, आपके दाम्पत्य जीवन में, आपके स्वास्थ्य में और पढ़ाई लिखाई, हर तरह से आज आपको शुभ समाचार मिलने के योग बन रहे हैं। आज आपका शुभ रंग रहेगा लाल और भाग्य साथ निभा रहा है आपका तकरीबन 92%। तो दोस्तों ज़्यादा से वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे शेयर करिए। जय।